हेलो फ्रेंड्स आज हम डिसकस करेंगे फादर व वेरियस सैंस डिसकवरी पर शुरुआत करते हैं लूइस पास्टर के साथ इनको माइक्रो बाइलोजी का फादर कहा जाता है इन्होंने फेस्ट लाइव एक्सिन डवलक की थी एंथरेक्स डिजीज की अगेंस्ट एक ग्राम पोजिटिव बेक्टरिया के दवारा होने वाली डिजीज है इसके अलावा लूइस पास्टर ने जरम थिएरी ओफ डिजीज इस्टेलाजेशन की टेकनिक पास्ट्यूराजेशन की टेकनिक को भी डवलप किया था इन्होंने म अलग अलग बेक्ट्रिया की खोज की थी एंत्रिक्स 1886 में टूबर कलोशिस की 1882 में और कोलेरा बेक्ट्रिया की डिस्कवर इन्होंने 1883 में किया था नोबेल प्राइज इनको 1905 में मिला था प्रेंट्स आप कई बार पढ़ते होंगे कि एंटेनी वेन लिवेन होक को भी बेक्ट्रियलोजी के फादर कहा जाता है लेकिन एक्ट्रियलोज में रोबर्ट कोच को ही बेक्ट्रियलोजी के फादर कहा जाता है थरड है Edward Jenner, इनको Immunology और Vaccination के फादर कहा जाता है इन्होंने Faced Vaccine Small Pox के अगेंस्ट 1796 में डवलब की थी इसके अलावा और Important Fathers है Markello Malpigy को Histology का फादर कहा जाता है Histology का Means होता है Steady of Tissue Thomas Edison को Endocrinology का फादर कहा जाता है अरुस्तु को हम सभी जानते हैं Biology और Geology के फादर कहा जाता है ये Branches काफ़ Important Fathers कई बार Exam में पुछ जाती है Next है चरक को Indian Medicine के फादर कहा जाता है सुसूरत को Indian Surgery के फादर कहा जाता है जबकि Robert Hook को Cytology के फादर कहा जाता है Cytology का Means होता है Steady of Cell साल को पॉलियो वेक्सिन के फादर कहा जाता है तो Friends ये आज के अपने 10 Important Fathers थे जिनको हमने डिसकस किया आप हमारे साथ बने रहने के लिए चैनल को Like, Subscribe और Share जरूर करें धन्यवाद Friends नेक्ट वीडियो में मुलाखात करेंगे आगे के Important Fathers के साथ